हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर इन दोनों वीडियो को कवर कर लेना, राइट। सो दोनों वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में या फिर हम कह सकते हैं कुछ ऐसे सेक्टर के बारे में जहाँ पे हम लोग को बहुत ही अच्छी खासी पॉजिटिव खबरें यहाँ पे फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि कोई भी सेक्टर में पॉजिटिव खबर आता है तो इसीलिए डायरेक्टली उसके ऊपर जंप करना नहीं होता है। हमें चेक करना होता है कि वो क्या सेक्टर वाकई में अच्छा सेक्टर है, क्या कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पे चल रहा है, या फिर ये एक पॉजिटिव जो खबर यहाँ पे आई है जो कि टेम्पररी बेसिस के ऊपर उस सेक्टर को फ़ायदा देगी तो हम लोग वहाँ पे फंस भी सकते हैं। फंस सकते मतलब मैं ट्रेडिंग के हिसाब से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन्वेस्टमेंट के हिसाब से बात कर रहा हूँ। और मैं पहले ही आप लोगों को वीडियो की शुरुआत में ही बताना चाहूँगा कि जितने भी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है, नो डाउट पॉजिटिव खबरें हैं, बट यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस फिलहाल तो इन सेक्टर में हम लोगों को अभी तक देखने को नहीं मिला है। सो डेफिनेटली गिरावट ऐसा रहता है, पॉजिटिव न्यूज़ आ गई तो थोड़ा सा जंप कर लेता है और उसमें हम लोग क्या सोच लेते हैं कि ये रॉकेट की तरह ऊपर ही चला जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहता है दोस्तों, ये वापस हम लोग को नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो ऐसे कुछ खबरें, तीन से चार खबरें हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले, कवर करने वाले हैं। सो आप लोग इसके चलते आप अपना भी खुद का डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पे अभी का जो सबसे लेटेस्ट न्यूज़ आप लोगों ने भी सुना होगा कि यहाँ पे जो बहुत ही थिन प्लास्टिक जो यहाँ पे रहता है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है अलग-अलग टाइप के प्लास्टिक रहते हैं, राइट, जो बहुत ही पतला प्लास्टिक रहता है, पॉलीथीन टाइप का आप बोल सकते हो। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अभी हम लोग को बैन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। इसका ऑफिशियली डेट भी हम लोग को जारी देखने को यहाँ पे मिल चुका है। फर्स्ट जुलाई से भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये सारी चीज़ें हम लोग को प्रॉपरली बैन में जाते हुए देखने को मिल रही है। सो नो डाउट इसका जो यूसेज था, ये जो प्लास्टिक का, वो बहुत ज़्यादा था। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि इसको रिप्लेस कौन करने वाला है, ये जो प्लास्टिक जो था उसको, तो इस प्लास्टिक को दूसरा पी रिप्लेस करेगा एंड वो है दोस्तों पेपर। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड इसके चलते बहुत सारे पेपर स्टॉक्स हम लोगों को यहाँ पे अच्छे खासे फोकस में आते हुए देखने को यहाँ पे मिले थे। बट जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया दोस्तों कि क्या ये खबर वाकई में हम लोगों ने पेपर स्टॉक में एज अ लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके रखना चाहिए, तो पर्सनली मुझे बिल्कुल भी ये नहीं लगता है। इनफैक्ट मैं आपको बताना चाहूँगा आगे भविष्य में कभी ना कभी पेपर स्टॉक के ऊपर भी कोई ना कोई यहाँ पे बहुत बड़ी आपत्ति आ सकती है, बिकॉज आप लोगों को पता है कि पेपर की भी अगर हम लोग बात करें अलग अलग टाइप से पेपर बनाया जाता है, बट अगर पेड़ को काट कर पेपर बनाने की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है ये एनवायरनमेंट के खिलाफ है। एंड इसके चलते बहुत सारे आज भी ऐसे कुछ पेपर के हम लोगों को फैक्ट्रियाँ देखने को मिलती है जहाँ पे इस तरीके का पेपर बनाया जाता है। सो डेफिनेटली उनके ऊपर आपत्तियाँ भविष्य में हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो न्यूज़ पॉजिटिव है, टेम्पररी बेसिस के लिए ओके है, ट्रेडर लोग इसका फ़ायदा उठाएंगे, सब कुछ ठीक है, बट एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ये बिल्कुल भी हम कह सकते हैं इन्वेस्टेबल यहाँ पे सेक्टर नहीं है। तो बस ये सबसे पहला पॉइंट था जो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाह रहा था। एंड इसीलिए ये देखिए जितने भी ये पेपर स्टॉक्स है ये वो, ये मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन करके रखे हुए हैं। आप चाहो तो इन्वेस्ट कर सकते हो, मैं आपको किसी को रोक, रोक तो नहीं सकता, अल्टीमेटली आपका पैसे आपका ही डिसीजन होना चाहिए। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट मैंने पेपर स्टॉक्स की यहाँ पे ओपन की है। एंड अभी तक अगर आप इनका हिस्ट्री उठाकर देखोगे, राइट, जितने भी ये पेपर वाली कंपनियां हैं, मिल्स है, ये सारे के सारे हम लोग को ख़राब ही परफॉर्मेंस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। प्लस अगर आप इनके कंपनीज का टॉप परफॉर्मर भी देखोगे यहाँ पे तो समवेयर अराउंड पाँच हज़ार करोड़ का ही कंपनी है, मतलब एक स्मॉल कैप टाइप की यहाँ पे कंपनी है जेके पेपर। सो जेके पेपर भी अगर आप यहाँ पे स्टडी करोगे, जो कि पेपर सेक्टर की अगर हम लोग बात करें उसमें नंबर वन पे देखने को मिल जाता है, तो उसका भी मैक्सिमम परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो कंसिस्टेंसी इतना नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना लंबा कंसोलिडेशन फेज, देन तेजी, देन अगेन गिरावट, राइट। तो ट्रेडिंग वाला मटेरियल ये ज़्यादा है, इतना हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। सो ये जो न्यूज़ है नो डाउट कि ये पॉजिटिव ही न्यूज़ है कि प्लास्टिक के बदले ये जो ब्लान बैन हुआ है तो इसके चलते पेपर का इस्तेमाल अच्छा खासा किया जाएगा। सो इसके चलते पेपर कंपनियां और रडार के ऊपर आएंगी, बट ये टेम्पररी बेसिस के ऊपर ही इनको यहाँ पे फ़ायदा मिलेगा, लॉन्ग टर्म में इतना कुछ फ़ायदा यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे ट्रैप होना नहीं है, ऐसा पर्सनली मुझे यहाँ पे लगता है। तो ज़रूर अगर आप चाहो तो इन सबको स्टडी तो कर सकते हो, बट निवेश करने से पहले इस ये जो पॉइंट मैंने आपके सामने रखा है उसको आप लोगों ने ज़रूर फोकस में यहाँ पे रखना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो सेकंड खबर है दोस्तों एविएशन सेक्टर से रिलेटेड। यस दोस्तों, एविएशन सेक्टर से रिलेटेड यहाँ पे पता चल रहा है कि सरकार अभी यहाँ पे एविएशन सेक्टर को मतलब एयरलाइंस को यहाँ पे मदद करने के लिए अलग-अलग यहाँ पे हम लोगों को, अ, मतलब डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली मदद करते हुए ये बहुत सारी खबरें यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी। तो इसके चलते क्या होगा, यस एविएशन सेक्टर में सडनली आप लोगों को कुछ स्टॉक्स तेज भागते हुए देखने को मिलेंगे। एंड इसके पीछे का रीजन है कि इनका पिटाई भी उतना ही ज़्यादा हुआ है। सो जो बाउंस बैक होगा वो भी बहुत तेज़ी से यहाँ पे हो सकता है। अभी डायरेक्टली मदद नहीं तो इनडायरेक्टली मदद कैसे यहाँ पे किया जा सकता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसके पहले भी ऐसा यहाँ पे हुआ है। देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात करें ए से लेकर पॉइंट बी तक जाना है, राइट। एंड आपको पता है कि ऐसा नहीं रहता कि आप हवा में किधर भी प्लेन उड़ा कर लेके जा सकते, नहीं, कुछ ऐसे एरिया भी रहते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं नो फ्लाई जोन भी रहते हैं, राइट। एंड यहाँ पे क्या रहता है कि कुछ एयरलाइंस को ऐसा मतलब ना जाते हुए ऐसा गोल घूम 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 के जाना पड़ता है। सो यहाँ पे नो फ्लाई जोन रहेगा, राइट। वहाँ पे बातचीत चल रही है बहुत सारे कि यहाँ पे अगर वो चीज़ें बंद की जाए एंड डायरेक्टली अगर एयरलाइंस अपने मुकाम तक पहुँचे ए टू पॉइंट बी तो बहुत कुछ फ्यूल उनका बच जाएगा। तो इसके चलते पर फ्लाइट उनका फ्यूल बहुत बचेगा, तो इसके चलते उनके आमदनी इनडायरेक्टली वे से बढ़ सकती है। ये मुझे कैसे पता? तो दोस्तों इसके पहले इस तरीके के ही नुस्खे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए गए हैं। तो डेफिनेटली इस तरीके की चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल सकती है। बट क्या ये वाकई में इन सेक्टर को बूस्ट करेगा? यस करेगा, टेम्पररी बेसिस के ऊपर करेगा, ना कि लॉन्ग टर्म के लिए। तो इसीलिए एयरलाइन कंपनीज अगर आप देखोगे, वैसे भी है ही कितना, एक दो तीन चार, चार ही स्टॉक्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। लिस्टिंग के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, एयर इंडिया या फिर आकाशा एयरलाइन की बात करें, गो एयर की अगर हम लोग बात करें जिसका नाम अभी गो फर्स्ट हो चुका है, वो अभी तक तो लिस्टेड नहीं है। जब लिस्ट हो जाएंगे तब आप लोग देख सकते हैं उनका भी परफॉर्मेंस ओके ओके ही रह सकता है। सो फिलहाल तो अगर हम लोग बात करें एयरलाइन कंपनी का परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहता। एंड स्पाइस जेट तो मैंने आपको बताई है कि अवॉइड ही करना है। यहाँ पे तो बहुत सारे इंटरनल इश्यूज भी देखने को मिले हैं, बहुत सारे फीस के डिफॉल्ट भी इन्होंने यहाँ पे करके रखे हैं, जिसके चलते इनके फ्लाइट्स को मतलब बीच में रोका भी गया था दिल्ली एयरपोर्ट में। सो यहाँ पे सबसे नंबर वन कौन सा कंपनी है तो इंटरग्लोब एविएशन। इंडिगो की अगर हम लोग बात करें तो ये कंपनी एक ज़माने में मुझे भी बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही लिमिटेड फ्लाइट्स मतलब यहाँ पे कंपनी हम लोग को चलाते हुए देखने को मिलते हैं। इनका मार्केट शेयर भी बहुत अच्छा है, fifty eight to sixty eight sixty percent. But अभी महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, ए टी एफ तो आप लोगों ने सुना ही होगा, यहाँ पे मतलब फ्यूल, प्लेन उड़ाने के लिए जो फ्यूल है इतना ज़्यादा महंगा हो चुका है। एंड इसको अगर यहाँ पे डील करना है इसके साथ तो क्या करना पड़ेगा? यस, जो टिकट्स रहते हैं उसके दाम उनको बढ़ाने पड़ेंगे। सब कुछ हो चुका है, इतने दाम इतनी बार बढ़ा चुके हैं, फिर भी यहाँ पे इनके मार्जिन ही मेंटेन नहीं हो रहे हैं, इतनी हालत ख़राब है। तो डेफिनेटली यहाँ पे छोटा मोटा जंप ज़रूर आ सकता है, बट जो बोलते हैं ना जंप टिकाऊ रहेगा कि नहीं, इसके ऊपर डाउट है दोस्तों, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जंप तो इसके बीच में भी आया था, यहाँ पे 1500 के करीब था, जंप करके आप देख सकते हैं लगभग 2500 के करीब तो गया था अप्रॉक्सीमेटली, टच तो नहीं किया था, बट देखिए वापस नीचे आया। क्यों? क्योंकि वीकनेस बहुत ज़्यादा है। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए, 62,000 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है एंड ये नंबर वन कंपनी है एयरलाइन की लिस्टिंग के हिसाब से, तो उसकी हालत इतनी ख़राब है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे अच्छे न्यूज़ तो ज़रूर आएंगे, बट आप लोगों ने ट्रैप होना नहीं है। अगर आप जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो, बट मैं आप मतलब मेरे साइड से आप लोगों को ये सारी चीज़ें बता चुका हूँ। देन नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, तो येस आप सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि यहाँ पे होम बायर्स के लिए भी, यहाँ पे हम कैसे होम बायर्स मतलब जो बनाने वाले हैं रियल इस्टेट कंपनीज, डेवलपर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट किया था सरकार को कि उनका भी बिजनेस घाटे में ही जा रहा है। स्टील सीमेंट इतना ज़्यादा महंगा हो चुका है, अभी आज देखा गया तो स्टील अभी जब से टैक्स लगाया है एक्सपोर्ट के ऊपर, एक्सपोर्ट ड्यूटी, तब से स्टील बहुत कुछ सस्ता हुआ है। अभी भी वो टैक्स बरकरार है तो और भी स्टील के दाम कम हो जाएंगे डोमेस्टिक मार्केट में। सो थोड़ी बहुत राहत ज़रूर इनडायरेक्टली वे से डेवलपर्स को यहाँ पे मिली है। बट स्टील सीमेंट जैसी चीज़ों की अगर हम लोग बात करें, केमिकल्स की बात करें, तो बहुत ज़्यादा खर्चा इनको यहाँ पे उठाना पड़ रहा है एंड मार्जिन्स के चलते इनकी लिटरली बैंड यहाँ पे बच मतलब ऑलरेडी बच चुकी है। सो डेफिनेटली सरकार यहाँ पे टेम्पररी रिलीफ इनको यहाँ पे दे सकती है, कुछ टैक्सेस ड्यूटीज़ कम कर सकती है। सो रियल इस्टेट की अगर हम लोग बात करें, इसमें भी छोटा मोटा जंप आ सकता है, बट क्या वो जंप टिकाऊ रहेगा, उसके चांसेस कम रहेंगे। एंड रियल इस्टेट भी अगर आप देखोगे तो कितना लो परफॉर्मेंस ये देता है, राइट। अभी इसमें भी कुछ कंपनियां हैं जैसे कि ओबेरॉय रियल्टी है, लोधा बिल्डर्स है, कोलते पाटिल डेवलपर्स है, या फिर अगर मैं बात करूँ तो गोदरेज प्रॉपर्टीज है, अच्छे हैं, बट देखा गया तो प्रॉब्लम क्या रहता है कि येस उतने सुपर डुपर रिटर्न्स नहीं मिलते हैं, राइट, छोटा मोटा रिटर्न मिलता है। एंड मार्केट में आप आते हो इतना बड़ा रिस्क लेकर तो उसके हिसाब से हम लोगों को रिटर्न नहीं मिलते। तो ये बात भी आप लोगों को पता होनी चाहिए, जो कि आप लोग नोट करके यहाँ पे रख सकते हो। अभी कौन सी कंपनी है जो 52 वीक हाई के करीब चल रही है, आप देख सकते हो यहाँ पे, तो फिनिक्स। तो फिनिक्स की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो ये भी कमाल की कंपनी है, ये भी कोई खराब कंपनी नहीं है, बट येस जिस वे से रिटर्न्स मिलने चाहिए उस हिसाब से हम लोग को फिलहाल तो मिलते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिलते हैं, ठीक है। सो ये भी पॉइंट आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। एंड आखिरी अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे कि शुगर, यस शुगर से रिलेटेड भी हम लोगों ने बहुत सारे यहाँ पे फिलहाल नेगेटिव खबरें देखी थी, मतलब सरकार को ये करना ही पड़ा था, लिमिट्स डालनी पड़ी थी, तो इसके चलते शुगर स्टॉक्स भी नाराज़ हुए थे। सो डेफिनेटली अभी इससे रिलेटेड वापस ये सारी चीज़ें नॉर्मल होती हुई देखने को मिल रही है, तो वापस शुगर स्टॉक्स यहाँ पे जंप कर सकते हैं। बट अगर देखा गया तो कंसिस्टेंसी के मामले में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस हम लोगों को यहाँ पे देखने को अभी तक तो यहाँ पे नहीं मिला है, राइट। तो ये भी पॉइंट आप लोगों ने जरूर यहाँ पे फोकस में रखना चाहिए। मतलब प्रॉब्लम क्या होता है कि न्यूज़ चैनल के ऊपर ये अच्छे न्यूज़ चलाए जाते हैं एंड इसके चलते बहुत सारे retail इन्वेस्टर बिना सोचे समझे इन्वेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी आप लोगों ने करना नहीं है। पहले तो जानना है कि क्या वो सेक्टर मल्टी बैगर सेक्टर है, क्या वो सेक्टर ऐसा है जो कि आने वाले 10-15 साल में मुझे कमाल के रिटर्न्स कमा के दे सकता है। मतलब मल्टी बैगर मतलब अभी आईटी सेक्टर देखिए, एक नहीं दो नहीं, आपको पाँच पाँच दस दस मल्टी बैगर कंपनियां मिलेगी। केमिकल सेक्टर देखिए, आपको एक नहीं बीस बीस पच्चीस कंपनियां मिलेगी। फार्मा सेक्टर देखिए, एफएमसीजी देखिए, एफएमसीजी अभी स्लो चल रहा है बट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो उनके रिटर्न्स कमाल के हैं। सो वो सेक्टर ही कमाल का है, राइट। तो ऐसे सेक्टर को आप लोगों ने सोचना है कि जो भविष्य में अच्छा काम करेगा। ये बाकी जितने भी अभी के सेक्टर है दोस्तों ये स्ट्रगल कर रहे हैं और स्ट्रगल के इसमें अगर आप जाओगे यहाँ पे टेम्पररी रिलीफ के न्यूज़ के चलते तो आप अटक सकते हो। ये इस मेन वीडियो का मुद्दा था, तो संभाल कर रहना, बस इतना ही कहना चाहूँगा क्योंकि रिपोर्ट्स के जरिए, सोर्सेज के जरिए बताया जा रहा है कि सरकार इनको मदद करने के लिए यहाँ पे बहुत सारे बड़े बड़े डिसीजन यहाँ पे लेने वाले हैं। सो ट्रेडर लोग उस न्यूज़ का वेलकम जरूर करेंगे बट इन्वेस्टर ने उन चीज़ों में जाने से पहले हज़ार बार सोचना चाहिए। सो आशा करता हूँ जितनी वार्निंग हो सके मैंने साइड से तो आप लोगों को यहाँ पे दे दी है, तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।